इन पांच भारतीय शेरों ने बड़ी दहाड़ लगाई। भारतीय टीम ने श्रीलंका के ऊपर करी चढ़ाई। जी हां, यहां पर लंका दहन हो गया है। भारतीय टीम ने पूरी तरीके से श्रीलंकन टीम को इस मुकाबले में धाराशायी कर दिया है। मात्र 55 रनों पर श्रीलंकन टीम ऑल आउट हो गई और 20 ओवर भी वो पूरे टिक नहीं पाए। मतलब 20 ओवरों का भी मुकाबला श्रीलंकन टीम नहीं खेल पाई 50 ओवर फॉर्मेट में। तो आप सोच सकते हैं कि भारतीय गेंदबाजों ने किस तरीके की गेंदबाजी की। भारतीय बल्लेबाजों ने पहाड़ सा स्कोर बनाया तो भारतीय गेंदबाजों ने बहुत बड़ी दहाड़ लगाई, जिस कारण श्रीलंकन टीम पस्त हो गई और भारतीय टीम मस्त हो गई। मस्त इसलिए कि भारतीय टीम पहली वर्ल्ड कप 2023 की पहली टीम बन गई है जिन्होंने ऑफिशियल तौर पे सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। तो आइए अपने इस वीडियो में, इस रिपोर्ट में बात कर लेते हैं कि आज के मुकाबले के लिए भारतीय टीम के वो कौन से पांच बब्बर शेर रहे जिन्होंने बड़ी दहाड़ लगाई है। श्रीलंकन टीम की जमकर कुटाई की है। भारतीय बल्लेबाजों ने, भारतीय गेंदबाजों ने पूरी तरीके से पस्त कर दिया है श्रीलंकन टीम को। और ये पहला ऐसा वाकया नहीं था। अभी हाल ही फिलहाल अगर हम बात करें भारत वर्सेस श्रीलंका मुकाबले की तो एशिया कप फाइनल था, वहां पर भारतीय टीम ने बुरी तरीके से श्रीलंका को पीटा था। तो आज के मुकाबले में उसी प्रदर्शन को एक बार फिर से भारतीय बल्लेबाज और भारतीय गेंदबाज दोहराते हुए नजर आए। अगर हम बात करें अपने सबसे पहले बब्बर शेर की तो वह है शुभमन गिल। इस वर्ल्ड कप में डेंगू फीवर से शुरुआती मुकाबलों में गिल जूझ रहे थे, फिर वापसी किया तो वो वापसी नहीं हो पाई जिस गिल को हम जान रहे थे इस वर्ल्ड कप में। लेकिन आज मौका था और उन्होंने इस मौके को दोनों हाथों से लपका, क्योंकि अपोजिशन थोड़ी कमजोर थी, पिच बल्लेबाजों की मुफीद थी, लेकिन जो वानखेड़े की गर्मी थी ये इनको जरूर परेशान कर रही थी। और मधुशांका ने शुरुआती ओवरों में इनका जरूर इम्तिहान लिया, लेकिन अपना प्रिंस मधुशांका का इम्तिहान पास किया, फिर वानखेड़े की गर्मी से जूझे और उसके बावजूद बानवे रनों की बेमिसाल बेहतरीन बानवे रनों की पारी खेल डाली, बानवे गेंदों पे सौ का स्ट्राइक रेट बनाए रखा और जरूर वो एक कह सकते हैं कि शतक से चूक गए, माइलस्टोन से चूक गए और ये वर्ल्ड कप का उनका पहला शतक आ सकता था, लेकिन ये जो पारी रही ये जीत के लिए आई और ये शुभमन गिल के लिए सबसे खास बात होगी, क्योंकि इस वर्ल्ड कप में अभी तक उनके बल्ले ने वो रंग नहीं दिखाया था जो शुभमन गिल को हम जान रहे थे, और आज वो रंग देखने को मिला। कट शॉट, पुल शॉट, जो जो शॉट हम लोग देखना चाहते थे शुभमन गिल के बल्ले से वो शॉट हमें आज के मुकाबले में देखने को मिले। आपके स्क्रीन पर आ गए होंगे दूसरे बब्बर से, और हर वक्त भारतीय टीम के लिए दहाड़ लगाते हैं, बैटिंग से दहाड़ लगाते हैं, फील्डिंग से दहाड़ लगाते हैं। गरजता हुआ ये शेर हमेशा दिखता है। इस शेर को शांत कर पाना मामूली गीदड़ों की बस की बात नहीं है। और ये शेर हमेशा दहाड़ लगाता है और दहाड़ लगाते रहेगा। ओडीआई फॉर्मेट की बात करें तो बहुत से बहुत से हमारे दिग्गज बल्लेबाज इंपैक्टफुल इनिंग की बात करते हैं, लेकिन ये जो इनिंग खेलते हैं ये इंपैक्टफुल इनिंग से कहीं बड़े दर्जे की इनिंग खेलते हैं। ये मतलब आप इंपैक्टफुल खेलिए ना खेलिए इनसे मतलब नहीं है, ये पूरा दृढ़ संकल्प करके आते हैं कि भारतीय टीम को जिताकर ही रहूंगा। चाहे बल्लेबाजी की सिचुएशन ले लो, चाहे गेंदबाजी की सिचुएशन ले लो, या फिर ऐसी पिच इनको दे दीजिए जहां पर रन बनाना, एक एक रन बनाना मुश्किल हो तो फिर इन्हीं की दरकार होती है। चाहे आप किसी पिच पर 390 बना दो, 400 बना दो, तो इस बल्लेबाज में वो दमखम है, वो मादा है कि एक तरफ से अगर टिका रहेगा तो भारतीय टीम 410, 415 बना लेगी। तो कोई भी इंपैक्टफुल इनिंग इस बल्लेबाज की इनिंग से पार नहीं पा पाएगी, क्योंकि बहुत से लोग थोड़ा सा क्रिटिसाइज करने का प्रयास करते हैं, लेकिन ये किंग कोहली है, इनसे बड़ा ओडीआई cricket का शायद ही अभी तक कोई प्लेयर हुआ हो और जो इनसे बेहतर अभी तक ओडीआई फॉर्मेट को खेला हो। आज फिर से इन्होंने दिखाया, अट्ठासी रन बनाए चौरानवे गेंदों पे और दिखाया कि उनके अंदर क्या काबिलियत है। कोई भी पिच कंडीशन दे दो आप, और जब तक ये टिके थे तो ऐसा नहीं था कि भारतीय टीम का रन रेट कम था, छह का औसत भारतीय टीम बनाकर चल रही थी। जब शुभमन गिल परेशान दिख रहे थे तो ये अटैक कर रहे थे, जब शुभमन गिल अटैक कर रहे थे तो ये एंकर का रोल निभा रहे थे। और यही ओडीआई फॉर्मेट की दरकार होती है कि आपको एक एंड थामना रख, रखना होता है, आपको अपने साथी बल्लेबाज का बखूबी साथ निभाना होता है। और विराट कोहली वो बहुत ही अच्छे तरीके से जानते हैं। ये जो अहमियत है विराट कोहली की, वो कोई इंपैक्टफुल इनिंग खेलकर नहीं दे सकता, क्योंकि विराट कोहली बीच बीच में इंपैक्टफुल पारियां खेलते रहते हैं। वो देखते हैं कि अगर साथी जूझ रहा है तो मुझे अटैक करना, और वो अटैक करते हैं। वो दिखता नहीं है, वो attack running between the wicket में होता है, वो अटैक फोर्स जो वो निकालते रहते हैं एट will उसमें होता है, और कभी-कभी अब तो छक्के भी लगाने लगे हैं। तो वो विराट कोहली हैं और हमेशा ये किंग रहेंगे, और इनसे पार आप कोई भी ओडीआई cricket का बल्लेबाज नहीं पा सकते हैं। आज के मुकाबले में तीसरे बब्बर से रहे shreyasiyer, इनकी जितनी चर्चा कर लें उतनी कम होगी, क्योंकि आज का मुकाबला shreyasiyer के लिए बहुत खास था। सूर्य कुमार यादव ने पिछले मैच में सैंतालीस रन ठोक दिए थे, जिसके बाद इनके पोजीशन पर सवालिया निशान खड़े होने लगे थे। चर्चाएं शुरू हो गई थी कि shreyasiyer को भी बाहर करिए, उनके जगह सूर्य कुमार यादव को लाइए, केएल राहुल को नंबर चार पे खिलाइए, पांच पे हार्दिक, फिर छह पे सूर्या, भारतीय टीम और मजबूत हो जाएगी। लेकिन shreyasiyer ने कहा ना बाबा ना, मैं इतने आसानी से अपने पोजीशन को नहीं छोड़ने वाला हूं। आज दरकार थी क्योंकि तीन ओवरों के अंतराल में शुभमन गिल का विकेट गिरा, विराट कोहली का विकेट गिरा, और वानखेड़े के पिच पे अगर आपके बल्लेबाज 300 से बिलो स्कोर करते हैं तो कॉन्फिडेंस पर असर पड़ता है।
चाहे टीम अपोजिशन श्रीलंका ही क्यों ना हो, लेकिन इन्होंने यह इंश्योर किया कि भारतीय टीम 350 प्लस का स्कोर बनाए, जिस कारण पहले ही पारी में भारतीय टीम लगभग जीत अर्जित कर ले गई थी। बहुत ही बेहतरीन पारी खेली, बयासी रन छप्पन गेंदों पे। चमीरा ने इनको बहुत टेस्ट किया शॉर्ट पिच गेंदों पर, लेकिन हर टेस्ट ये पास रहे और स्पिन बल्लेबाजी, स्पिन गेंदबाजी के तो इनसे बखूबी शायद ही वर्ल्ड cricket में कोई बल्लेबाज खेलता हो। ये आपके स्क्रीन पर हैं आज के मुकाबले के चौथे बब्बर से। इनकी जितनी प्रशंसा की जाए उतनी कम होगी। अतुलनीय गेंदबाज, अविश्वसनीय गेंदबाजी ये करते हैं और इस वर्ल्ड कप में तो ये कहर बरपाते हुए नजर आ रहे हैं। मात्र तीन मुकाबला खेला है, चौदह विकेट अपने नाम कर चुके हैं और सबसे खास बात कि भारतीय टीम का जो मेन प्लेइंग इलेवन था उसमें इनका नाम नहीं शामिल था। इनको भारतीय टीम के प्लेइंग इलेवन में शामिल कब किया गया? जब हार्दिक पांड्या चोट के कारण बाहर हुए, समीकरण में बदलाव हुआ, फिर भारतीय टीम ने मोहम्मद शमी को याद किया और मोहम्मद शमी ने दोनों हाथों से अपने इस मौके को भुनाया है और अब अपना इस तरीके से पोजीशन को पुख्ता कर लिया कि अब इनको डगमगा नहीं सकता 19 नवंबर तक कोई इस टीम से। बहुत ही बेहतरीन गेंदबाजी इन्होंने किया। मोहम्मद सिराज ने जिस सिलसिले का शुरुआत किया था इन्होंने अंत किया। 18 रन खर्च करके 5 विकेट निकाले अपने 5 ओवरों के स्पेल में। बहुत ही बेहतरीन गेंदबाजी, एकदम घातक दिख रहे थे मोहम्मद शमी, लीदल दिख रहे थे। बात कर लेते हैं अपने पांचवें हीरो की, वह है मोहम्मद सिराज। देखिए स्पेल पर नजर डालिए, 7 ओवर 16 रन 3 विकेट। जिस तरीके से shreyasiyer के लिए मुकाबला खास था उतना ही खास मोहम्मद सिराज के लिए, लेकिन इस प्रदर्शन के बावजूद इनको बाहर जाना होगा जब हार्दिक पांड्या आएंगे, क्योंकि मोहम्मद शमी अलग लेवल की गेंदबाजी कर रहे हैं। यानी भारतीय टीम में जो कंपटीशन है वो बहुत टफ कंपटीशन हो गया भारतीय गेंदबाजी में, क्योंकि जो तीनों गेंदबाज है वो क्वालिटी की क्वालिटी गेंदबाज है, वर्ल्ड क्लास गेंदबाज है और तीनों का प्रदर्शन जो है वो बहुत ही बेहतरीन है। हालिया प्रदर्शन मोहम्मद सिराज एशिया कप में छाप छोड़े थे, वर्ल्ड नंबर 1 गेंदबाज थे, जिस कारण उनको शुरुआती मुकाबलों में प्रेफरेंस मिला। लेकिन शमी ने जब इस प्लेइंग इलेवन में एंट्री मारी तो उन्होंने तो तहलका मचा दिया, कोहराम मचा दिया और ऐसा लग रहा है कि उनके जैसा गेंदबाज ही नहीं कोई हो सकता। तो फिर अब बेस्ट वर्सेस बेस्ट की तुलना हो रही है, मतलब आप में हम में कौन बेस्ट होगा, ये कंपटीशन है। तो सिराज ने बेहतरीन गेंदबाजी जरूर की है, 3 विकेट अप फ्रंट निकाले, अपने स्विंग से श्रीलंकन बल्लेबाजों को परेशान किया, लेकिन शमी ने दिल जीता है सबका। तो शमी ही प्लेइंग इलेवन में बने रहेंगे, मगर आज के मुकाबले में ये भी हमारे बब्बर शेर हैं जिन्होंने शुरुआती झटका दिया। बुमराह ने शुरुआत की तो, तो इन्होंने उस शुरुआत को कंटिन्यू किया और अंत किसने किया, मोहर किसने लगाई, मोहम्मद शमी ने, और मात्र 55 रनों पे श्रीलंकन टीम को ढेर कर दिया है।
तो ये तो पूरे, पूरा रिपोर्ट था कि कौन कौन से आज के हीरो रहे, कौन कौन से 5 बब्बर शेर रहे जिन्होंने दहाड़ लगाई, लंका पर चढ़ाई की और लगभग लंका दहन भी कर दिया, आप कह सकते हैं। तो आज की अपनी इस रिपोर्ट में बस इतना ही। आप सभी अपना ध्यान दें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।